Friends, welcome to Affairs Clouds Learn to Lead Current Affair channel. Myself Ashu or Ashish and I am here to present you 29th of August 2020 current affair. तो दोस्तों आज हम करेंगे 29 अगस्त 2020 के बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट Current Affairs. आप देख सकते हो दो पिक्चर्स यहाँ पे, ये तो इंपॉर्टेंट है ही और भी बहुत से Current Affairs इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसी के साथ अगर आप हमारा Current Affairs का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो, आप हमारा पीडीएफ्स जो है वो लेना चाहते हो, तो आपको ये इंग्लिश और हिंदी दोनों में अवेलेबल मिलेगा। आपको daily current affairs, आपको वीकली Current Affairs और आपको मंथली Current Affairs जो है वो मिलेंगे। लेकिन साथ ही साथ ऐसे नहीं कि ये ओनली Current Affairs हैं, इसमें आपको क्वेश्चन एंड आंसर की फॉर्म में भी जो है वो वीकली टेस्ट भी जो है वो मिलेंगे। तो इससे क्या होगा, आपके Current Affairs जो है रिवाइज भी होंगे और अब आपको वीडियोस भी मिल रही हैं। इसका मतलब तीन तीन बार जो है वो आपके क्या हो सकते हैं, Current Affairs रिवाइज हो सकते हैं। तो आप इसको बहुत ही मिनिमल कॉस्ट पे जो है वो खरीद सकते हो। और साथ ही साथ अगर एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट चाहिए तो आप ये कोड यूज़ कर सकते हो A S H one zero, मतलब ऐश वन जीरो के नाम से जो है वो आप दस परसेंट डिस्काउंट जो है वो एक्स्ट्रा ले सकते हो और एक साल की सब्सक्रिप्शन आपको जो है वो इसके अंदर मिलेगी। तो स्टार्ट करते हैं हम उनतीस अगस्त के आज के Current Affairs. तो हमारे पास पहला क्वेश्चन है, who address the Association of South East Asian Nations India Business Council virtual meet. Now this is very important क्योंकि हर रोज हम एक आधा क्वेश्चन करते हैं एशियन से रिलेटेड, तो एशियन ऑर्गेनाइजेशन हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाएगी। तो आपने मुझे बताना है इन चार ऑप्शंस के अंदर कि किसने उस मीटिंग को जो है वो अटेंड किया है। और आपको ये जानना जरूरी है कि एशियन के अंदर जो है वो इंडिया मेंबर नहीं है, फिर भी इंडिया जो है वो क्यों इस मीटिंग को जो है वो एड्रेस कर रहा है या क्यों इसको अटेंड कर रहा है। Because Asian और इंडिया के बीच में जो है एक ट्रेड पैक्ट साइन हुआ था 2009 में कि एशियन कंट्रीज के साथ इंडिया ट्रेड करेगा और एशियन की कंट्रीज जो है वो इंडिया के साथ ट्रेड जो है वो कर सकती हैं। उसी लिए जो है वो एशियन जो है वो क्या करता है, इंडिया के साथ टाई अप जो है वो रखता है। तो आप बताओगे ये बिजनेस काउंसिल थी तो बाय डिफॉल्ट ट्रेड से रिलेटेड थी, तो बताओगे क्या आंसर होगा। और आपके टाइम पीरियड तो खत्म हो ही चुका है, तो आंसर इसका क्या है, श्री पीयूष गोयल जी, जो हमारे पास हमारे रेलवे मिनिस्टर जी हैं, और साथ ही साथ अगर आप देखोगे कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर भी वो हैं ही हैं। तो उन्होंने इस मीटिंग को अटेंड किया कि ट्रेड बैरियर्स को हमने क्या करना है भाई, ख़त्म करना है। तो पिक्चर में आप देख सकते हो ट्रेड बैरियर्स को हम ख़त्म कर रहे हैं क्योंकि ये टारगेट है कि हमने एशियन कंट्रीज और इंडिया का मिलके जो ट्रेड है वो 300 बिलियन डॉलर तक पहुंचा देना है। अभी हम कुछ हद तक जो है वो पहुंचे हैं, मतलब हम ऑलमोस्ट जो है वो 86.86 मतलब ऑलमोस्ट 87 बिलियन डॉलर का ट्रेड जो है वो ऑलरेडी कर रहे हैं, लेकिन टारगेट है कि 300 बिलियन डॉलर ट्रेड जो है वो पहुंच जाए। और इसमें जनरली क्या है कि हमारा ये रहता है कि एशियन कंट्रीज़ के साथ हम आइडियाज़ को शेयर करें, अपनी प्रॉब्लम्स को शेयर करें और साथ ही साथ जितनी भी कंट्रीज़ के अंदर प्रॉब्लम है हम उनको मिलके जो है वो क्या कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं। और एशियन के लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए कि एशियन की मेंबर कंट्रीज जो हैं वो कितनी है, टेन। मैंने आपको पिछले दो दिन के जो Current Affairs हैं दोनों में ये बताया है कि दस कंट्रीज जो हैं वो उनकी मेंबर हैं, एक कंट्रीज को ऑब्जर्वर स्टेटस मिला हुआ है। हेडक्वार्टर मैंने आपको बताया हुआ है, तो आ, मैं दोबारा दोबारा बताऊंगा तो वो तो मतलब स्पून फीडिंग हो जाएगी, इसलिए आपको रिमेंबर करना बहुत ज़रूरी है कि क्या क्या चीज़ें जो हैं वो इसके अंदर हैं। चलो आ, इससे रिलेटेड जो न्यूज़ है वो बेसिकली क्या है कि federation of Indian chamber of commerce जो हमारा फिक्की डिपार्टमेंट है, उन्होंने पांच बॉडीज जो कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं उनके साथ बिजनेस काउंसिल जो है वो अटेंड की है, मतलब लॉन्च की है। वो न्यू दिल्ली में जो है वो इसको लॉन्च किया गया। नाउ आपने ये देखना है कि फिक्की और वो पांच सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो है वो कौन सी हैं, तो वो उसको मैप से देखते हैं रेदर देन यहाँ से करें। आप देखो मैप के अंदर कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान। डिफिकल्ट हैं क्योंकि सबके नाम ऑलमोस्ट मिलते से हैं, तो आप अगर एक दो बार मैप से करोगे तो आपको हंड्रेड वन परसेंट याद हो जाएगा। लेकिन इसमें बहुत से क्वेश्चन बनते हैं इस एरिया से पर्टिकुलर रिलेटेड ही, क्योंकि इंडिया से पाकिस्तान, पाकिस्तान के ऊपर ही अगर आप देखोगे ताजिकिस्तान आ गया। तो अगर आप देखो यहाँ पे, ये आप एक छोटी सी वाटर बॉडी देख रहे हो, ये वाटर बॉडी जो है उसका नाम है अराल सी। क्या है इसका? अराल सी। तो आपको ज्योग्राफी में क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि अराल सी जो है तो वो कौन से दो कंट्रीज के बीच में आता है, तो आपने याद रखना है उज्बेकिस्तान और किसके बीच में आता है, कजाकिस्तान के बीच में आता है। और आप इसको याद कैसे कर सकते हो, जैसे मैंने किया था first time, that is the kaju. कैसे याद करोगे? काजू, that is the C A sorry K A, that is the Kazakhstan या कजाकिस्तान, और यू जेड मतलब उज्बेकिस्तान। उल्टा कर सकते हो तो काजू आपको पता है that is the cashew nut, तो उससे आप जो है वो इसको याद कर सकते हो, जैसे याद करने का तरीका है। ऐसे ही आपने कैस्पियन सी का जो है वो याद रखना है। कैस्पियन सी दो कौन सी कंट्रीज को टच कर रहा है, तो ये टच कर रहा है कजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान को। और ये आपको याद करना पड़ेगा कि तुर्कमेनिस्तान और कजाकिस्तान के बीच में जो है ये क्या करता है, टच करता है। क्लियर, इसको याद रखना है। एक पैक्ट और साइन हुआ था, वो basically UK India business council और महाराष्ट्र गवर्नमेंट के बीच में साइन हुआ था, ताकि बिजनेस रिलेशंस को क्या किया जा सके, इंप्रूव। तो महाराष्ट्र स्टेट एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हैं तो बेसिकली उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि कौन सी कंट्री के साथ उनका बिजनेस काउंसिल के लिए टाई अप हुआ है। तो ये न्यूज़ थी बिजनेस से रिलेटेड, क्वेश्चन था एशियन से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखोगे, हाँ जी, Indian Railway is set to meet its energy consumption which will be over 33 billion units by which year? तो रेलवे मिनिस्ट्री ने कहा है कि 2030 तक जो हमारी 33 बिलियन यूनिट्स की कंजम्पशन होगी वो हम क्लीन एनर्जी से प्रोड्यूस करेंगे। कोई भी कार्बन एमिशन जो है वो बेसिकली नहीं होगी, सारा का सारा जो पावर यूनिट होगा वो हमारा अपना होगा और क्लीन एनर्जी रिसोर्स से होगा। तो आपने बचाना है किस ईयर तक जो है इसको कंप्लीट करना है या किस ईयर तक इन्होंने इसको कंजम्पशन को जो है वो कार्बन फ्री जो है वो बना देना है। तो आप बताओगे मुझे आंसर क्या होगा? चार ऑप्शन है आपके पास, फटाफट आप पाँच सेकंड के अंदर आंसर को बताओगे क्या होगा। बहुत ही सिंपल आंसर है, अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो आंसर आपको आ जाना चाहिए। यस, आपका टाइम पीरियड खत्म हो गया और आंसर क्या है इसका 2030, 2030 तक ये टारगेट रखा गया है कि जैसे इस तरह से पैनल लगा दिए या साइड पे आपने पैनल्स को लगा लिया, तो इस तरह से आप क्लीन एनर्जी रिसोर्सेज को क्या करोगे, यूज करोगे, उसके थ्रू जो है वो रेलवे को चलाओगे। तो इससे क्या होगा, एक तो इंडिया का जो सोलर अलायंस ग्रुप है उसको बेनिफिट मिलेगा कि सोलर के थ्रू जो है वो हम क्या कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं। तो अभी जो रेलवे का चल रहा है वो क्या है, 21 बिलियन यूनिट्स जो है वो एनुअल कंजप्शन जो है वो है, लेकिन ये 2030 तक जाते जाते 33 बिलियन हो जाएगा। तो ये टारगेट है कि 20 गीगावाट जो है वो हमने क्या कर लेना है, रिन्यूएबल एनर्जी से प्रोड्यूस करना है 2030 तक। तो ये टारगेट रखा गया 2030 तक कि 20 गीगावाट जो एनर्जी है जो हम यूज़ करेंगे। और इसके लिए क्या कर सकते हैं, सोलर प्रोजेक्ट्स लगाओ आप रेल ट्रैक्स के ऊपर, आप जो है वो क्या कर सकते हो, आप क्लीन एनर्जी रिसोर्सेज को यूटिलाइज करो किसी भी तरह से। जैसे अभी आपने ट्रेन देखी थी उसके ऊपर सोलर पैनल्स लगे थे। तो टारगेट है कि 2030 तक जीरो कार्बन एमिशन करनी है। और रेलवे का एक और टारगेट बताता हूँ कि 2023 तक एक टारगेट रखा है रेलवे ने कि हमने 100% इलेक्ट्रिफिकेशन ऑफ रेलवेज जो है वो कर देनी है। 100% इलेक्ट्रिफिकेशन ऑफ रेलवेज, कोई भी रेल जो है वो कोल पे नहीं चलेगी, 100% इलेक्ट्रिफिकेशन ऑफ रेलवेज जो है वो हो जानी है। तो ये था रेलवे से रिलेटेड। तो अब रेलवे के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि ये पहली बार हो रहा है कि first double decker container train जो है वो रेलवे ने चलाई है। आपने अगर नेशनल को एग्जाम देना है तो आपने याद रखना है गुजरात के लिए बेसिकली ये है, आ, लेकिन अगर आप स्पेशली गुजरात स्टेट का एग्जाम दे रहे हो तो आपको याद करना पड़ेगा ये पलनपुर से लेके बोतड़ तक है। तो ये याद रखना पड़ेगा कि कहाँ से लेकर कहाँ तक है, अदरवाइज आपने सिंपली याद रखना है गुजरात में पहली बार जो है फर्स्ट डबल डेकर ट्रेन को जो है वो इंडियन रेलवे के द्वारा स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Who presided the forty first meeting of goods and service tax council. बहुत ही सिंपल इजी सा क्वेश्चन मैंने पूछ लिया इसके अंदर। तो आप बताओगे किसने forty first meeting goods and service tax council की जो प्रिजाइड की है। और एक चीज़ मैं बता देता हूँ आपको, गुड्स एंड सर्विस टैक्स के जो हेड होते हैं, मतलब जिनकी अध्यक्षता में ये मीटिंग होती है, वो कौन होता है, हमारे देश के फाइनेंस मिनिस्टर। तो आंसर तो भाई आपको सीधा ही क्लियर होगा, आंसर क्या होगा, ए होगा, दैट इज निर्मला सीतारमन जी, उन्होंने इस मीटिंग को अटेंड किया है। बाकी सारे जितनी भी स्टेट्स के फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं वो इसके मेंबर होते हैं, लेकिन अध्यक्ष मतलब प्रेसिडेंट कौन रहेगा इस मीटिंग का, फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया। तो आप देख सकते हो निर्मला सीतारमन जी इस मीटिंग को अटेंड कर रहे हैं। मेन कंसर्न क्या था इसके अंदर कि जो स्टेट्स को जीएसटी के कारण रेवेन्यू लॉस हुआ है उसकी भरपाई के लिए किस तरह से जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट काम करेगी, उसके लिए मीटिंग जो है वो की गई थी। नाउ इसका सबसे बड़ा इशू यही था क्योंकि जीएसटी से स्टेट्स की इनकम जो है वो कम हो गई है। तो इनिशियली जब ये बिल तैयार किया गया था तो उसमें था कि पाँच साल का कंपनसेशन जो है वो कौन देगा, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से पे किया जाएगा। अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ ऑप्शंस दी हैं स्टेट गवर्नमेंट को, उन्होंने सात दिन के अंदर अंदर आंसर देना है। एज सच आपने कोई याद नहीं करना कि क्या क्या ऑप्शंस दी हैं, मैं आपको जनरल सीधे तौर से बता देता हूँ कि उसके अंदर उन्होंने कहा है कि एक तो आप जो 2.35 लाख करोड़ है वो आप वन टाइम जो है वो कंपनसेशन ले सकते हो, जिसमें कोरोना का भी जो है वो लॉस आ जाएगा जो हुआ है स्टेट को, और साथ में जीएसटी कंपनसेशन है वो भी आ जाएगा। या फिर आप क्या कर सकते हो, आरबीआई के मीडियम के थ्रू ओनली जीएसटी का कंपनसेशन ले सकते हो 97,000 करोड़ जो आपको मिलेगा। जो कोरोना का है वो आप अलग से सेंट्रल गवर्नमेंट से क्या कर सकते हो, डिमांड कर सकते हो। तो दोनों में से कोई भी ऑप्शन जो है वो स्टेट गवर्नमेंट चुन सकती है। सात दिन का टाइम दिया हुआ है, लेकिन आपने कोई भी ऐसा याद नहीं रखना। तीन चीज़ें जो है वो इस जीएसटी काउंसिल में खास करके जो है वो ऐड की गई हैं, वो आपने ध्यान से देखना है। पहले जीएसटी नहीं भरना था जिनकी टर्नओवर जो है वो अप टू ट्वेंटी लाख थी, लेकिन अब उसको बढ़ा के कितना कर दिया, फोर्टी लाख। अगर आपकी टर्नओवर चालीस लाख तक है तो आपको कोई भी जीएसटी नहीं देना। सेकंड, अगर आप डेढ़ करोड़ तक आपकी टर्नओवर है, मतलब वन पॉइंट फाइव करोड़ है और आप कंपोजिशन स्कीम के अंदर आते हो तो आपने सिर्फ एक परसेंट टैक्स ही जो है वो क्या करना है, पे करना है। अगर आप कंपोजिट स्कीम के अंदर आते हो तो एक परसेंट ही आपने टैक्स को पे करना है। और जीएसटी ऑन अफोर्डेबल हाउसिंग के ऊपर जीएसटी को रिड्यूस कर दिया, एक परसेंट कर दिया। पहले कितना था, पाँच परसेंट था, लेकिन अब कितना रह गया, एक परसेंट रह गया। और ये बता चुका हूँ किसने हेड किया था, फाइनेंस मिनिस्टर ने, और बाकी सारे स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर क्या होते हैं इसके members. Now moving to next question, who launched the India component of the National Determined Contribution Transport Initiative for Asia? Again ये क्लीन एनर्जी से जुड़ी हुई न्यूज़ है कि ट्रांसपोर्ट को डीकार्बनाइज करना है, मतलब क्लीन एनर्जी का ट्रांसपोर्ट में ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना है और ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशन को क्या करना है, कम करना है। ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशन को क्या करेंगे, कम करेंगे। तो आपने बताना है ये इनिशिएटिव किसके द्वारा जो है वो स्टार्ट किया गया, जिसका नाम क्या है, nationally determined contributions transport initiative for Asia. तो ये स्टार्ट आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप बताओगे मुझे आंसर क्या होगा। पांच सेकंड का आपको टाइम दे रहा हूं इसके अंदर, फटाफट आंसर आपने बताना है। और इसका आंसर आ गया है हमारे पास, और आंसर क्या है इसका, NITI Aayog, national institution for transforming India, इन्होंने जो है इस इनिशिएटिव को स्टार्ट किया है। आप देख सकते हो यहाँ पे नीति आयोग जो है वो ट्रांसपोर्ट के बेसिस पे प्लस ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशन को कम करने के लिए इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट कर रहे हैं। तो दोनों चीजें हम कर चुके हैं discuss, decarbonising transport and gas emission reduction को क्या करना है, ग्रीन हाउस गैस एमिशन को कम करना है। नीति आयोग ओनली एक एजेंसी है जो इसको इंप्लीमेंट करेगी और इसका टाइम पीरियड कितना रखा गया, चार साल का टाइम पीरियड रखा गया है। स्पेशल फोकस रहेगा उन कंट्रीज के ऊपर जो ऑलरेडी इन टेक्नोलॉजीज को यूज कर रहे हैं, लाइक चाइना, वियतनाम के ऊपर ज़्यादा फोकस रहेगा ताकि वो इसके साथ हमारे प्रोजेक्ट में साथ दे सकें। टाइम पीरियड क्योंकि चार साल का है तो 2020 से लेके कब तक होगा, 24 तक।
तो ये इंपॉर्टेंट था इसमें। और साथ ही साथ नीति आयोग का याद रखना है, हर रोज मैं आपको नीति आयोग के बारे में, एशियन के बारे में, इवन कुछ हेडक्वार्टर्स डेली कुछ ना कुछ बताता हूँ। तो नीति आयोग का हर बार रिपीट हो रहा है। Chief executive officer Amitabh Kant, headquarter New Delhi. इसके जो डिप्टी चेयरमैन हैं वो आपको पता ही है डॉक्टर राजीव कुमार हैं, डॉक्टर राजीव कुमार। और साथ ही साथ अगर आप देखोगे इनके जो चेयरमैन है वो कौन होंगे, prime minister of India, that is Modi ji. Next question है, which country launched India backed infrastructure projects. दो प्रोजेक्ट्स जो कि इंडिया ने उस कंट्री में डेवलप किए हैं उसको लॉन्च किया गया उस कंट्री के द्वारा। दोनों प्रोजेक्ट के नाम क्या है? First project is known as the Hulhumale central park, एक सेंट्रल पार्क बनाया है जिसका नाम क्या है, Hulhumale. And second is the renovation of arrival jetty. वो प्रोजेक्ट ऑलरेडी बना हुआ था, उसको रेनोवेट किया है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से और एक सेंटर पार्क बनाया गया। आपने बताना है वो कौन सी कंट्री ने दो प्रोडक्ट जो वो लॉन्च किए हैं जो कि इंडिया ने वहां पे डेवलप किए हैं। तो चार ऑप्शन है आपके पास, फटाफट मुझे बताओगे आंसर क्या होगा। एक हिंट देता हूं आपको, इंडिया ने ऐसे टोटल 18 प्रोजेक्ट्स जो है वहां पे बनाने हैं जिसके लिए इंडियन गवर्नमेंट ने वहां पे पैसा जो है वो दिया हुआ है। तो आपने मुझे बताना है कि वो कौन सी कंट्री है जिनके साथ ये इंडिया जो है ऐसा कर रहा है। हाँ जी, आंसर आ गया है। आंसर आपने अगर मालदीव सोचा है तो बिल्कुल सही है, डी आंसर जो है वो इसका होगा। तो आप देख सकते हो एक तो आ, हमारे पास पार्क हो गया, एक हमारे पास क्या हो गया अराइवल जेट्टी, जिसको इंडिया ने क्या किया है, रेनोवेट किया है। यस, तो आप देख सकते हो प्रोजेक्ट जो है वो हाउसिंग डेवलप कॉर्पोरेशन के द्वारा जो है वो पूरा का पूरा एग्जीक्यूट किया जा रहा है। अप्रॉक्सीमेटली 10 मिलियन मालदीवियन रुपीस जो है वो इंडिया की तरफ से असिस्ट करने के लिए दिए गए हैं। टोटल 18 प्रोजेक्ट्स की ग्रांट मिली है इसके अंदर जो कि इंडिया फंड करेगा, और इंडिया ने इसके लिए पैसा जो है वो 6.9 बिलियन यूएसडी जो है वो दिया हुआ है। और आप याद करना है, कर सकते हो इसके अंदर कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि मालदीव्स का कोई न्यूज़ में नहीं था, तो इसलिए आपको कम चांसेस हैं कि पूछें वो हाई कमिश्नर, लेकिन फिर भी हमने इंक्लूड किया है तो आप इसको जस्ट ऑप्शन वाइज जो है वो आउट करने के लिए याद रख सकते हो कि high commissioner of India to Maldives कौन है, संजय सुधीर हैं। और मालदीव्स के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, कैपिटल माले है, करेंसी जो है मालदीवियन रुपया, और प्रेसिडेंट कौन है, इब्राहिम मोहम्मद सोली। याद रखोगे आप, इंपॉर्टेंट है। Next, who appointed as MD and CEO of CBI Funds Management Private Limited. इसका मतलब म्यूचुअल फंड्स के जो एमडी और सीईओ वो किसको लगाया गया है, क्योंकि जो इनके एमडी और सीईओ थे वो एसबीआई मेन के एमडी बना दिए गए हैं। जो हमारे पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया उसके अंदर चार एमडी होते हैं, तो एसबीआई म्यूचुअल्स के जो एमडी थे उसको प्रमोट करके इधर लगा दिया है और इनकी पोजीशन जो है वो खाली हो गई थी। तो चार ऑप्शंस आपके पास, फटाफट मुझे आंसर बताओगे क्या होगा, और आपका टाइम पीरियड स्टार्ट हो रहा है पाँच सेकंड का अभी।
और आपका आंसर मेरे पास आ जाना चाहिए। और आंसर क्या है इसका? यस, आंसर है विनय एम तोनसे। विनय एम तोनसे, जिन्होंने आंसर सोचा है बिल्कुल सही सोचा है। आप देख सकते हो उनकी तस्वीर, उनको एमडी और सीईओ लगाया गया है। और जो एसबीआई म्यूचुअल फंड्स हैं, मतलब फाइनेंस मैनेजमेंट लिमिटेड है जो, ये ओनली एसबीआई का यूनिट नहीं है, एसबीआई प्लस अमुंडी एक कंपनी है जो कि फ्रांस की है, उन्होंने दोनों ने मिलकर इसको जो है फंड मैनेजमेंट कंपनी को चलाया हुआ है। और इसका हेडक्वार्टर मुंबई, आपको पता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो कंपनीज का टाई अप हुआ है बेसिकली, एक कंपनी ने एक कंपनी से शेयर जो है वो खरीदे हैं। तो कौन सी कंपनी ने किससे खरीदे हैं, या आप पिक्चर से जो है वो सीखोगे, मतलब ये आ, सिर्फ न्यूज़ जो है वो पिक्चर से सीखी जाएगी। दैट इज पैग जो है वो 51% हिस्सा जो है वो खरीदेगा किसका? एडलवेसिस का। एडलवेसिस कंपनी का जो है वो हिस्सा खरीदा जाएगा। पैग का मतलब है पैसिफिक अलायंस ग्रुप। ये एडलवेसिस कंपनी में 51% हिस्सा खरीदेगा जो कि 2200 करोड़ रुपए का है। इसका मतलब मेजॉरिटी शेयर अब कौन सी कंपनी का हो जाएगा? पैग का हो जाएगा। जो एडलवेसिस एक कंपनी है, कहाँ की है? ये महाराष्ट्र की है। और जो पैग एक कंपनी है ये कहाँ की है? हांगकांग की है। तो आप याद रख सकते हो, जस्ट एक पिक्चर से याद रखने वाली न्यूज़ है, अदरवाइज इसमें और कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन, अगेन पिक्चर से आपने देखना है इस न्यूज़ को कि श्रीलंका के क्रिकेटर जो हैं वो अब संन्यास ले चुके हैं, अब वो क्रिकेट छोड़ चुके हैं, सारे फॉर्मेट इंटरनेशनल क्रिकेट से वो अलविदा कह चुके हैं। और उनका नाम क्या है? दैट इज थरंगा प्रनाविताना। तो याद रखोगे थरंगा प्रनाविताना, इन्होंने जो है वो रिटायरमेंट ले ली है। और ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? श्रीलंका से बिलोंग करते हैं। Yes. Next news, which allrounder become the first bowler. पहले तो आपने इस न्यूज़ को ध्यान से सुना, एक तो ऑलराउंडर की बात हो रही है, एक वो फर्स्ट बॉलर हैं जो इंटरनेशनल क्रिकेट में 500 विकेट्स लेंगे 2020 के अंदर। ये दो तीन चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है क्योंकि क्वेश्चन चेंज हो सकता है। अगर मैं यहाँ पे ऑलराउंडर की जगह फास्ट बॉलर लिख दूँ और साथ में ये लिख दूँ कि इंटरनेशनल क्रिकेट में जो है वो 600 विकेट्स लिए हैं उन्होंने, और 2020 की जगह मैं क्या लिख दूँ, टेस्ट लिख दूँ, ये आंसर चेंज हो जाना है। ये आंसर मैंने आपको करवाया था कल वाले, अगर आप वीडियो में देखोगे या परसों वाले में देखोगे तो उसमें क्वेश्चन था कि ऐसे कौन से पहले फास्ट बॉलर हैं जो इंटरनेशनल क्रिकेट में टेस्ट में 600 विकेट्स ले चुके हैं। तो उसका आंसर भी इसी के अंदर है, लेकिन आपने मुझे ऑलराउंडर बताना है फर्स्ट जो कि इंटरनेशनल 2020 मैचेस में 500 विकेट से ज़्यादा विकेट्स ले चुके हैं और वो इंडिया से खास लगाव रखते हैं, ये बात को याद रखना है आपने। उन्होंने एक सॉन्ग भी निकाला था, तो अब तो आपको पता लग गया होगा। Most funny cricketer of the West Indies, that is the Dwayne Bravo. You can see here he is still smiling in the photo. That is the 500 wickets in T20, Dwayne Bravo. याद रखोगे इसको।
Next, which football club won their sixth championship in the Union of European Football Association Champions League 2020? मतलब UEFA जो चैंपियंस लीग है यूरोपियन नेशंस की, तो उसमें जो है जो यूरोपीय यूरोप के डिविजनल लेवल पे छोटे फुटबॉल क्लब हैं उनके बीच में ये हुआ था और सिक्स टाइम वो चैंपियन बने हैं। तो चार ऑप्शंस आपको दी गई हैं, तो आप मुझे आंसर बताओगे क्या होगा। यस यस आंसर बताना है आपने फटाफट, क्या आंसर होगा। और इसका आंसर क्या है? That is FC football club Bayern Munich. Yes, ये स्विट्जरलैंड के अंदर जो है फुटबॉल क्लब है, डिविजनल फुटबॉल क्लब है, इसको ऐसे भी लिख सकते हो आप, म्यूनिच। यस। और इसका रनर अप कौन था? Paris Saint Germain runner up थी ये टीम, और जीता कौन है? म्यूनिच टीम जो है वो जीती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो बायर्न म्यूनिच स्विट्जरलैंड से ये जीत चुके हैं। Now most saddened news जो मुझे पर्सनली सैड कर गई कि जापान के जो प्राइम मिनिस्टर थे शिंजो आबे, वो रिज़ाइन कर चुके हैं। एक्चुअली उनकी हेल्थ जो है वो ख़राब है, तो हेल्थ के बेसिस पे वो क्या कर चुके हैं, रिज़ाइन कर चुके हैं। तो अल्सराइटिस है उनको, जिसके कारण जो है उन्होंने इलाज करवाना है। तो अभी उनका एक साल का टाइम पीरियड पेंडिंग था, लेकिन वो पहले रिज़ाइन कर गए। तो जो भी नया बंदा वो चुनेंगे, अपनी पार्टी का कोई भी लीडर जो चुनेंगे, वो एक साल के लिए जो वो क्या करेगा, कंटिन्यू करेगा। क्लियर? तो याद रखना है जापान के प्राइम मिनिस्टर शिंजो आबे, और जो नए बनेंगे वो तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन फिर से जापान से, वो भी अपने पिक्चर से सीखना है कि जापान की जो फर्स्ट ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट हैं बैडमिंटन में, that is the Ayaka Takahashi, वो रिटायरमेंट अनाउंस कर चुकी हैं। आप देख सकते हो बहुत ही बड़ा नाम जापान के लिए है इनका। ये जापान का फर्स्ट गोल्ड मेडल था बैडमिंटन के अंदर, जो कि उन्होंने 2016 ओलंपिक्स में, रियो डे जेनेरियो वाली जो ओलंपिक्स थी उसमें उन्होंने जो है वो इसको जीता था। लेकिन उन्होंने रिटायरमेंट ले ली है, अदरवाइज तो उन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करना था, लेकिन वो अगले साल पोस्टपोन हो गया, तो उन्होंने सोचा कि रिटायरमेंट ले ली जाए, तो वो रिटायरमेंट ले चुके। तो याद रखना है प्लेयर का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आ जाओ, इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ फिर से, veteran folk singer Archana Mahanta passed away, उनका देहांत हो गया है बहत्तर साल की उम्र में। आपने बताना है कि वो किस स्टेट से बिलोंग करती है, मतलब किस स्टेट की सिंगर हैं वो। तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं और आंसर जो है वो पाँच सेकंड के अंदर आ जाना चाहिए। एक हिंट देता हूं मैं आपको, जो बहुत ही फेमस सिंगर हैं पेपोन, मोह मोह के धागे वाले पेपोन जी, उनकी मदर हैं ये, जिनका देहांत हो गया। तो फटाफट बताओगे। और ये खुद भी बहुत अच्छी सिंगर हैं और साथ में इनके फादर भी बहुत बड़े सिंगर थे, जिनको बीहू किंग भी कहा जाता था, क्योंकि ये बीहू जो उनका ट्रेडिशनल म्यूजिक है उस स्टेट का, तो जो है वो बेसिकली वो गाते थे। तो अब तो आपको आंसर क्लियर हो गया होगा, बीहू किस स्टेट का है भाई, ये तो आप बता सकते हो, ये किसका है, असम का।
तो बिहू जो है वो स्टेट फेस्टिवल भी है असम का, और साथ ही साथ आप देख सकते हो बिहू जो ट्रेडिशनल सॉन्ग हैं वो भी जो ये अपने हस्बैंड के साथ मिलके गाती थी। तो आप देख सकते हो इनकी तस्वीर कि रिनाउंड सिंगर अर्चना महंता जी का देहांत जो है वो हो चुका है। ये ऑल इंडिया रेडियो गुवाहाटी जो हैं उनकी बहुत ही फेमस कलाकार रही हैं। इनके हस्बैंड थे खागेन महंता, जिनको बिहू किंग भी कहा जाता है, और मदर थी किनकी, पेपोन की। पेपोन का ओरिजिनल नाम जो है वो क्या है, अंगाराग पेपोन महंता। अंगाराग पेपोन महंता, अदरवाइज हम किस नाम से जानते हैं, पेपोन के नाम से जानते हैं। ये दोनों जो हैं लाइक हस्बैंड और वाइफ, जो ये बिहू ट्रेडिशनल फॉन्ग जो असम के अंदर गाए जाते हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस रहे हैं। Now next news again from picture, अपने पिक्चर से देखना है इसको कि सुप्रीम कोर्ट के जो फॉर्मर जज हैं ए आर लक्ष्मणन, उनका देहांत हो गया। वो अठहत्तर साल की उम्र में, मतलब सेवेंटी एट ईयर्स ओल्ड थे, उनका जो है वो यहाँ पे देहांत हो गया है। तो बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी रही है जुडिशरी के अंदर, क्योंकि ये तीन स्टेट्स के चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं। ये पहले केरला के भी चीफ जस्टिस रह चुके हैं, ये जो साथ में राजस्थान के भी रह चुके हैं, और आंध्र प्रदेश के भी इवन दो बार जो है वो चीफ जस्टिस रह चुके हैं। और इनको सुप्रीम कोर्ट का जज अपॉइंट किया गया था दो हज़ार दो में, और दो हज़ार सात में जो है वो इनकी रिटायरमेंट जो है वो हो गई थी। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसमें एक बात और इंपॉर्टेंट है कि सुप्रीम कोर्ट का आप मुझे बताओगे जीके पॉइंट ऑफ व्यू से कि मैक्सिमम जजेस सुप्रीम कोर्ट में कितने हो सकते हैं, फटाफट सोचो कितने हो सकते हैं। मैक्सिमम जजेस सुप्रीम कोर्ट में हो सकते हैं thirty four, maximum to maximum thirty four हो सकते हैं। लास्ट ईयर थर्टी वन थे तो तीन बढ़ा दिए गए, तो आजकल कितने हो सकते हैं थर्टी फोर। ये thirty four number including chief justice of India है, including chief justice of India, S A Bobde ji को मिला के चौंतीस हैं। Next, which state will set up world class skill university. ये एक अलग सी न्यूज़ है कि वर्ल्ड क्लास स्किल यूनिवर्सिटी बनेगी। तो आप कहोगे सर इसमें खास बात क्या है, ऐसी तो बहुत सी यूनिवर्सिटीज होंगी इंडिया में। भाई इसमें खास बात ये है कि ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट की पहली यूनिवर्सिटी है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट की पहली यूनिवर्सिटी है। तो आंसर आपके पास अब क्लियर होगा अगर आपको ये पता है कि टोटल नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स कितनी है और उसमें से ऑप्शन में कौन सी है। तो आपके पास पाँच सेकंड का टाइम पीरियड तो नहीं है, दो सेकंड आपको दे रहा हूँ सोचने के लिए, और आपका टाइम पीरियड पूरा हो गया यहीं पर। और आंसर क्या है, असम, क्योंकि केरला, हरियाणा और गुजरात जो है वो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है ही नहीं, तो आंसर क्या बचा, असम। और आपको याद रखना है टोटल नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स कितनी है, सेवन, और जिसके नाम है M cube A square N T, मतलब N for Nagaland, T for Tripura, A for Assam और ए फॉर अरुणाचल। एम से तीन स्टेट्स हैं, मेघालय, मणिपुर और साथ में हमारे पास कौन सी रहेगी, that is Mizoram. Yes, very good. Sikkim is not a part of seven sister, ये बात याद रखनी है। Sikkim is a brother of seven sister but not a part of seven sisters.
चलो आप देख सकते हो असम की कैबिनेट ने यह अप्रूव किया है कि Assam skill development university bill, जिसमें 900 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा, ये यूनिवर्सिटी असम में बनेगी। लेकिन असम में कहाँ पे बनेगी? ये बनेगी मंगलडोई में। मंगलडोई जो कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट में आता है? दारंग डिस्ट्रिक्ट में आएगा। और सारी फंडिंग जो है वो बेसिकली किसके द्वारा की जा रही है? एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा की जा रही है। अगर आप असम के स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपने याद रखना है कि फंडिंग किसके द्वारा हो रही है, एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा की जा रही है। और इसमें जो एजुकेशन से रिलेटेड जो स्किल डेवलपमेंट प्रोवाइड करेगा वो सिंगापुर बेस्ड एजुकेशन सर्विस है, वो इसको प्रोवाइड करेगी। नाउ अब दूसरी न्यूज़ इसमें क्या इंपॉर्टेंट है कि इस बिल के अंदर कैबिनेट की जो मीटिंग हुई थी असम गवर्नमेंट की, उन्होंने एक चीज़ और पास की है कि इन्होंने ग्रुप थ्री और ग्रुप फोर की जो पोस्ट हैं उनकी अपर एज लिमिट को दो साल और बढ़ा दी है। पहले थर्टी एट ईयर्स तक आप एग्जाम दे सकते थे असम का ग्रुप थ्री और ग्रुप फोर के लिए, अब चालीस साल तक के आप जो है वो एग्जाम दे सकते हो। तो वो लोग जो काफ़ी टाइम से मेहनत कर रहे थे लेकिन बीच में जो है वो किसी कारणवश उन्होंने अपनी प्रेपरेशन छोड़ दी थी और एज निकल गई थी, तो अब अगर उनके पास टाइम है तो वो दो साल और बढ़ गए हैं, तो वो कर सकते हैं। एक स्कीम असम गवर्नमेंट की बहुत इंपॉर्टेंट है, चर्चा में भी रही है, that is the Orunodoi scheme. मैंने कुछ ही दिन पहले जो है वो न्यूज़ में करवाया था। अरुणोदय स्कीम जो है वो असम स्टेट से रिलेटेड है। क्या है ये स्कीम? इसमें आठ सौ तीस रुपये जो है वो फैमिलीज को दिए जाएंगे जो कि इनकम जिनकी दो लाख से क्या है कम है। तो एक तरह से फाइनेंशियल असिस्टेंस है, मदद है, ताकि जो गरीबी है वो कम से कम जो है वो की जा सके। इससे रिलेटेड, असम से रिलेटेड एक न्यूज़ और थी कि जो इस साल के सिक्सटी फिफ्थ फिल्म फेयर अवार्ड थे जो कि लॉकडाउन से पहले ही हो चुके थे, वो कहाँ पे हुए थे? असम में हुए थे, गुवाहाटी में हुए थे। और स्पॉन्सर कौन था इसका? अमेजॉन था। और गली बॉय जो है वो बेस्ट फिल्म जो है वो अवार्ड की गई है। एक बार आपने नेशनल जो फिल्म फेयर अवार्ड्स हैं उनको एक बार चेक कर लेना। नेक्स्ट इसके बाद which state started the state's first fully equipped marine ambulance, that is the Pratiksha. That is very important news, क्योंकि ऐसा फर्स्ट इन फर्स्ट है कि uh, अगर आपको uh, किसी पानी में चलती हुई एम्बुलेंस मिल जाए तो it is very good, because वहाँ पे भी uh, लोग जो है वो डूबते होंगे, वहाँ पे भी किसी को प्रॉब्लम आती होगी। खास करके काफ़ी स्टेट्स में ऐसी जगह है जो सिर्फ पानी के किनारे बनी हुई हैं। जैसे अगर आप देखो लक्षद्वीप हो गया, आइलैंड ग्रुप ही है, तो वहाँ पे ऐसी सर्विस हो तो बहुत अच्छा हो सकता है लोगों के लिए। सेकंड थिंग, अगर आप देखोगे केरला में एक जगह है एलेप्पी, तो वो पानी में ही बना हुआ है सारा, तो लोगों ने बोट्स रखी हुई हैं आसपास आने जाने के लिए, तो वहाँ पे ऐसी एम्बुलेंस की ज़रूरत पड़ सकती है। तो आपने मुझे बताना है ये किस स्टेट की बात हो रही है, क्योंकि जो चारों स्टेट्स ऑप्शन में है वो सारी की सारी कोस्टल स्टेट्स हैं, सारी की सारी क्या हैं, कोस्टल स्टेट्स हैं। तो क्या आंसर होगा कि प्रतीक्षा नाम से एक इन्होंने मैरीन मतलब पानी में चलने वाली एम्बुलेंस जो है वो बनाई है। और आंसर क्या है इसका? केरला। मैं हिंट दे चुका था आपको। आप देख सकते हो यहाँ पे जो उनके चीफ मिनिस्टर हैं that is Pinarayi Vijayan, उन्होंने इसका जो है वो उद्घाटन किया है। नाम क्या है? प्रतीक्षा। टोटल केरला गवर्नमेंट ने ऐसी कितनी बनानी है? तीन, जिसका एक का उद्घाटन हो चुका है, दो का और होगा।
और दो और भी शिप्स हैं जिनका नाम क्या है, एक का नाम है करुणा, एक का नाम क्या है प्रत्याशा। एक का नाम क्या है प्रत्याशा और दूसरे का नाम क्या है करुणा। तीनों का नाम याद रखना, लेकिन फर्स्ट याद रखना अपने इंपॉर्टेंट। और आ, किसने बनाया इसको? कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने इसको बनाया है। यह ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई रेस्क्यू के लिए जो है वो ऐसी जो है वो शिप जो है वो चलाई जाए। और इसमें मेडिकल स्टाफ भी होगा जिसको 10 पर्सन को एट ए टाइम पीरियड पे एडमिट किया जा सकता है। इससे रिलेटेड न्यूज़ जो कि मुझे पर्सनली बहुत इंपॉर्टेंट लगी और 101% अगर केरला का एग्जाम दे रहे हो तो आएगा ही आएगा, नेशनल लेवल पे भी सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ बन गई है ये। क्या है न्यूज़ कि जो चीफ मिनिस्टर हैं केरला के पिनराई विजयन जी, उन्होंने अनाउंस किया है कि हम 1500 करोड़ रुपए की लागत से एक ऐसा नेटवर्क बनाएंगे जो कि इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी जो है वो सारी स्टेट में पूरी करेगा। मतलब जो गरीब हैं उनको भी इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी जो है वो प्रोवाइड करवाएगा, जिसका नाम क्या रखा गया है, Kerala fibre optic network, that is K F O N. Kerala fibre optic network जो है वो सारे गरीबों को इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड करेगा। और ये हो जाएगा काम कब तक? दिसंबर 2020 तक। और जो न्यूज़ आप ब्लू में देख रहे हो यही क्वेश्चन है आपका कि केरला ऐसी पहली स्टेट बन गई है पूरे इंडिया की जिन्होंने इंटरनेट को as a fundamental right of the citizen जो है वो क्या कर दिया है, डिक्लेयर कर दिया है कि स्टेट में इस फंडामेंटल राइट को कोई भी छीन नहीं सकता। क्योंकि एक्सेसिबिलिटी ऑफ इंटरनेट जो है वो आर्टिकल 21 में सुप्रीम कोर्ट भी डिक्लेयर कर चुका है, लेकिन एज सच उसके अंदर जो है वो नहीं लिखा हुआ है, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट के अंदर आ जाता है। लेकिन ये भी जो है वो केरला ने पहली बार जो है वो डिक्लेयर किया है। और जो केरला के लिए स्पेशली एग्जाम स्टेट का प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए एक न्यूज़ मैंने ऐड की है कि केरला गवर्नमेंट के नए चीफ सेक्रेटरी लगाए गए हैं विश्वास मेहता, जो कि पहले एडिशनल चीफ सेक्रेटरी थे, अब उनको अपॉइंट कर दिया है, that is the Vishwas Mehta को चीफ सेक्रेटरी। याद रखना आपने, क्योंकि chief secretary is the highest post in the state of IAS, that is Vishwas Mehta. Next question, Jammu and Kashmir launch the e auction portal for which product? Jammu Kashmir government ने किस प्रोडक्ट का ई ऑक्शन जो है वो डाला है ताकि ऑनलाइन ही आप उसको बेच सकते हो, ऑनलाइन ही खरीद सकते हो। उससे क्या होगा, एक तो ऑथेंटिसिटी नहीं खराब होगी, आप डायरेक्टली अच्छे बायर से खरीद सकते हो जो कि ऑथेंटिक है, क्योंकि ये जो प्रोडक्ट जो है वो उनका किसके अंदर आता है, जीआई टैग के अंदर आता है, जो कि ऑथेंटिसिटी का प्रूफ है। और साथ ही साथ इसमें जो ब्रोकर है वो बीच में खत्म हो जाएंगे, जो सैफरॉन का दाम जो है वो बढ़ा देते थे, पश्मीना का दाम बढ़ा देते थे, कारपेट का दाम बढ़ा देते थे। तो अब मुझे आंसर बताओ भाई फटाफट क्या होगा। ऑल ऑफ दीज तो है नहीं, चलो मैं आपको हिंट दे देता हूँ, ऑल ऑफ दीज है नहीं। फटाफट मुझे आंसर बताओ क्या होगा। विद इन फाइव सेकेंड आंसर आ जाना चाहिए और सोचो आंसर क्या है। और आंसर क्या है, saffron, kesar, that is the Kashmiri kesar, Kashmiri saffron, that is the GI tag of Jammu and Kashmir. याद रखना है ये तीनों जो ऑप्शंस हैं ये जीआई टैग हैं किसके, जम्मू एंड कश्मीर के। Very good.
तो अब इससे होगा क्या कि कश्मीर सैफरन जो है वो रजिस्टर करेगा जो इस फसल को बोते हैं और जो बेचते हैं, ताकि कोई भी मिडल मैन इंटरफेरेंस ना रहे, सीधा ही आप जो है वो पोर्टल पे खरीद सके। और सैफरन जो पैक किया जाएगा उसके ऊपर एक कोड भी होगा, जैसे बार कोड होगा, ताकि ऑथेंटिसिटी जो है वो चेक हो सके। जम्मू कश्मीर से रिलेटेड दो न्यूज़ और हैं। जम्मू कश्मीर में जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ एक है वो ये है कि इन्होंने सैलरी ट्रैकर बनाया है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए। एक मोबाइल ऐप है जिसका नाम क्या है, मेरा वेतन। मेरा मतलब माई, वेतन मतलब सैलरी, मेरी सैलरी के बेसिस पे इसको बनाया है। और दूसरा है कि स्टूडेंट हेल्थ कार्ड स्कीम जो है वो स्टार्ट की गई है ताकि जो बच्चे इम्प्रूव करना चाहते हैं अपनी हेल्थ को या अपनी ओवरऑल वेलबींग को, तो 12 लाख स्टूडेंट्स को इसके अंदर जो है वो कवर किया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ अगेन इंपॉर्टेंट कि Uttar Pradesh expressway industrial development authority जो उत्तर प्रदेश के एक्सप्रेसवे बनाने में हेल्प करती है, उन्होंने एक डील साइन की है छः बैंक्स के साथ। और किस एक्सप्रेस को वे को बनाने के लिए, बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे को बनाने के लिए। नाउ इसमें क्वेश्चन क्या है कि उन छह बैंक्स की तरफ से कौन सा बैंक जो है वो इस Uttar Pradesh expressway industrial development authority के साथ पैक्ट साइन करता है। मतलब आपने छह बैंक तो नहीं याद रखने, लेकिन उसका कोई हेड तो होगा ना छह बैंक्स का जो आगे आके डील साइन कर रहा होगा, तो आपने उस बैंक का मुझे नाम बताना है। तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, पाँच सेकंड का टाइम है, फटाफट मुझे बताओगे। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट बनाने के लिए छः बैंक्स का और यूपी एक्सप्रेसवे अथॉरिटी का एक पैक्ट हुआ है, वो छः बैंक्स को कौन लीड कर रहा था और आंसर क्या है उसका, बैंक ऑफ बड़ौदा। आंसर क्या होगा, बी होगा। और आप देख सकते हो यूपी एक्सप्रेसवे अथॉरिटी और साथ में आप देख सकते हो बैंक ऑफ बड़ौदा का सिंबल। और ये लेंथ टोटल हाईवे की 296 किलोमीटर है। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे ये बनाया जाएगा। ऑलरेडी इसको प्राइम मिनिस्टर मोदी जी जो है वो इनका फाउंडेशन स्टोन जो है वो चित्रकूट में रख चुके हैं यूपी के अंदर। और बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ ये पांच बैंक और हैं, ऐसा सच नाम याद करने की ज़रूरत नहीं है। और आपने याद रखना है कि अगर यूपी पीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया कि बुंदेलखंड से लेके कहाँ तक जाएगा, ये नई दिल्ली तक जाएगा। ये दो हाईवेज को ऑलरेडी कवर करेगा, बीच में यमुना एक्सप्रेसवे को भी कवर कर लेगा और आगरा आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे को भी साथ में कवर करेगा और उसमें भी इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाएगा। आप और आपको पता होना चाहिए अगर आप यूपीपीएससी के लिए कर रहे हो तभी ये चीज़ें याद रखनी है। नेशनल एग्जाम के लिए चीज़ें आप छोड़ दो कि सीईओ कौन है, that is the Awanish Kumar Awasthi. Additional CEO कौन है, that is the Sahrish Chandra Verma. Headquarter कहाँ पे, Lucknow. Only for the UPPSC students this part, that is the about UPPDA. Next news, Jammu and Kashmir के जो डोडा डिस्ट्रिक्ट के डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर सागर, उन्होंने एक नया कैंपेन स्टार्ट किया है ताकि जो भी बंदे सोशल वेलफेयर स्कीम में उनको बेनिफिट नहीं मिल रहा लेकिन वो बेनिफिट उनको मिल सकता है तो उनको हंड्रेड परसेंट जोड़ा जाए। मतलब कोई भी बंदा ऐसा नहीं होना चाहिए जिनको सोशल स्कीम्स का बेनिफिट नहीं मिलना मिला। हंड्रेड परसेंट लोग जो कि एलिजिबल हैं उनको सोशल स्कीम्स का बेनिफिट जो है वो मिलना चाहिए। ये कैंपेन का नाम बताना है जो डॉक्टर्स सागर डी डोफोर्ड ने जो है वो स्टार्ट किया है, जो कि डोडा डिस्ट्रिक्ट के डिप्टी कमिश्नर हैं। तो बताओगे भाई क्या आंसर होगा? चार ऑप्शंस आपके पास हैं, सोच के देखो क्या आंसर हो सकता है। तो आंसर इसका है डी ऑप्शन। जो डी ऑप्शन सोच रहे हैं वो सही है। कैंपेन का नाम है इरादा, कि ये हमारा इरादा है कि हमने हंड्रेड परसेंट को क्या कर लेना है, कवर कर लेना है। आप पिक्चर देख सकते हो उनकी। और डॉक्टर डी डफोर्ड मतलब डॉक्टर सागर डी डफोर्ड ने इसको लॉन्च किया इरादा कैंपेन को, ताकि हंड्रेड परसेंट कवरेज कर सकें सारे बेनिफिशरीज की जो कि सोशल वेलफेयर स्कीम्स के अंदर आते हैं। दो रिसेंट न्यूज़ कैंपेन से रिलेटेड कि अमित शाह जी ने कैंपेन स्टार्ट किया था वृक्षारोपण अभियान, तो बाय डिफॉल्ट पता लग रहा है क्यों किया था, ताकि प्लांटेशन एरिया को जो है वो क्या किया जा सके, इंक्रीज किया जा सके। दूसरा जो है वो एक यूनिसेफ फिकी ने मिलके जो है वो एक कैंपेन स्टार्ट किया था जिसका नाम था री इमेजिन कैंपेन, ताकि इसके अंदर क्या किया जा सके कि जो भी कोविड नाइन्टीन के कारण जो वल्नरेबल पॉपुलेशन है उनको सपोर्ट किया जा सके किस तरह से, तो री इमेजिन कैंपेन। नेक्स्ट एक न्यूज़ आपने फोटो से करनी है। कौन सी न्यूज़ आप सीखोगे इससे कि एक जो हमारा Indian Council of Agriculture Research है, उनकी जो सब्सिडरी है that is the Indian Institute of Horticulture Research, उन्होंने अपने सीड पोर्टल को कौन सी ऐप के साथ जो है वो पैक्ट कर लिया है, मतलब उसके साथ जो अटैच कर लिया वो कौन सी है, योनो ऐप। और योनो का जो कृषि वेब एप्लीकेशन है उसके अंदर जो है वो इसको क्या कर लिया, इंटीग्रेट कर लिया। इसका मतलब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अगर आप योनो ऐप खोलोगे, योनो कृषि वेब एप्लीकेशन अगर आप खोलोगे तो उसमें डायरेक्टली आप सीड्स को परचेज कर सकते हो, खास करके किसके लिए, जो कि हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड है। तो आपने याद रखना है कि कौन सा पोर्टल जो है वो एसबीआई के साथ जुड़ गया है, वो Indian Council of Agriculture Research का हॉर्टिकल्चर रिसर्च का जो सीड पोर्टल है वो अटैच कर दिया गया है। नरेंद्र तोमर जी आपको पता है Union Minister of Agriculture and Farmer Welfare के मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट न्यूज़, ये बेसिकली न्यूज़ नहीं, ये इंफॉर्मेशन है कि प्रधानमंत्री जनधन योजना के जो हैं वो छः साल पूरे हो चुके हैं। इसको 28 अगस्त को जो है वो क्या किया गया था, स्टार्ट किया गया था, और इस 28 अगस्त को इसके छः साल जो है वो पूरे हो गए हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम रही है क्योंकि पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बैंकिंग इंक्लूजन या आप कह सकते हो फाइनेंशियल इंक्लूजन करने वाली स्कीम है। सबसे ज़्यादा लोगों को बैंक से जोड़ने वाली स्कीम है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पैसे को सेव कर सकें। ये जीरो बैलेंस अकाउंट थे, मतलब नो फ्रिल अकाउंट थे। नो फ्रिल का मतलब है कि ज़ीरो बैलेंस अकाउंट थे ये। और साथ ही साथ इसकी सबसे बड़ी अचीवमेंट क्या है कि इसमें सबसे ज़्यादा लोगों ने अपने खाते मतलब बैंक अकाउंट्स जो हैं वो क्या किए हैं, खुलवाए हैं। ये एक बहुत ही बड़ा जो है वो लक्ष्य जो है वो यहाँ पे प्राप्त जो है वो किया गया है। और कितने खाते जो हैं वो इसके अंदर खोले गए हैं, इसके अंदर 40.35 करोड़, मतलब ऑलमोस्ट 40 करोड़ खाते जो है वो खोल दिए गए लोगों के, और जिसमें से जो वुमेन के खाते हैं वो सबसे ज़्यादा हैं। वुमेन अकाउंट जो है वो सबसे ज़्यादा, ऑलमोस्ट 55% अकाउंट जो है वो किसके हैं, औरतों के हैं। तो ये एक खास अचीवमेंट रही है। इवन गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी है कि सबसे ज़्यादा फाइनेंशियल इंक्लूजन करने वाली स्कीम जो है वो ये है। प्रधानमंत्री जनधन स्कीम बताने वाली एज सच कोई है नहीं, क्योंकि आपको पता ही है इसके अंदर कि ये ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है और साथ ही साथ इसमें दस हज़ार रुपये ओवरड्राफ्ट दिए जाते हैं। पहले एटीएम नहीं मिलता था, अब लेकिन एटीएम्स जो हैं इसमें दिए जाते हैं, रुपए कार्ड भी जो है वो पेश किया जाता है। इसमें एक्सीडेंट कवर है एक लाख रुपए का, लाइफ कवर है तीस हज़ार रुपये का, और साथ ही साथ जो है वो इसमें पेंशन स्कीम भी जो है वो साथ में जुड़ी हुई है। यस, और बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ें। और इसमें जो ओडी की फैसिलिटी ओवरड्राफ्ट की वो साठ से पैंसठ की उम्र के लोगों को ही दी जाती है। तो प्रधानमंत्री जनधन योजना, अब प्रधानमंत्री जनधन योजना नहीं आपने पढ़ना, आपने सिर्फ ये देखना है कि उसके छः साल जो पूरे हो चुके हैं। तो थोड़ा सा ऊपर से एक बार देख लियो, क्योंकि आपको क्वेश्चन अगर आया तो बहुत ही सिंपल सा आएगा। तो मेरे ख्याल से सारी की सारी न्यूज़ आपको समझ आ गई होंगी, क्लियर होंगी। Thank you very much for watching this video. Affairs cloud का ये वादा है कि कोई भी न्यूज़ आपके पेपर में जो आएगी वो हमारे Current Affairs से बाहर नहीं हो सकती, ना ही हमारे Current Affairs से वो बाहर आ सकती है। लेकिन आपकी एक हेल्प चाहिए कि 300 वीडियो लाइक्स हमें चाहिए ही चाहिए, ताकि हम और भी ग्रो कर सके। आपकी हेल्प होगी तो ही ग्रो पर कर पाएंगे और अच्छी अच्छी वीडियो जो है वो आपके लिए लेके आते रहेंगे। और अगर आप सपोर्ट करोगे तो और भी टॉपिक्स के ऊपर हम जो वीडियो लेके आ सकते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं AffairsCloud की तरफ से। Thank you very much for watching this video.